धनात्मक परिमे घातांक हम जानते हैं कि 2 की घात 3 बराबर 8 है इसे हम ऐसे भी लिखते हैं 8 की घात 1 बटे 3 बराबर 2 इसी प्रकार 5 की घात 3 बराबर 125 इसे हम 125 पूरे की घात 1 बटे 3 बराबर 5 भी लिख सकते हैं व्यापक रूप में यदि X व Y दो शुनियत्तर परिमे संख्याएं हैं और किसी धनात्मक पुर्णांक M के लिए X की घात M बराबर Y है तो X बराबर Y की घात 1 बटे M भी लिख सकते हैं Y की घात 1 बटे M को Y कर्णी घात M भी लिख सकते हैं Y कर्णी घात M को हम Y का M वा मूल कहते हैं जैसे 9 का दूसरा मूल बराबर वर्ग मूल 9 बराबर 9 का दूसरा मूल बराबर 3 अन्योधारन देखें तो यदि किसी घन का आयतन 64 घन इकाई है तो उसकी भुजा 64 की घात 1 बटे 3 इकाई होगी याने 64 का तीसरा मूल बराबर तीसरा मूल 64 बराबर 4 इकाई अर्थात घन की भुजा 4 इकाई होगी 625 का चौथा मूल बराबर 625 का चौथा मूल बराबर 5 इस प्रकार हम X की घात M को किसी धनात्मक परिमेग हातांग M के रूप में वैक्त कर सकते हैं यदि X एक धनात्मक परिमे संख्या है तथा M बराबर P बटे Q एक धनात्मक परिमे घातांग है तो X की घात P बटे Q को हम X की घात P के क्यूवे मूल के रूप में परिभाशित कर सकते हैं जैसे यदि किसी गोले का आयतन 4 बटे 3 पाई गुनित 125 है याने R की घात 3 बराबर 125 है तो उसकी त्रिज्या होगी R बराबर 125 का तीसरा मूल बराबर 125 की घात 1 बटे 3 बराबर 5 की घात 3 पूरे की घात 1 बटा 3 त्रिज्या R बराबर 5 की घात 3 बटा 3 बराबर 5 की घात 1 बराबर 5 अर्थात X की घात P बटे Q बराबर X की घात P पूरे की घात 1 बटा Q उधारन के लिए हम 8 की घात 5 बटे 3 को विभिन्न प्रकार से वैक्त कर सकते हैं 8 की घात 5 बटे 3 या 8 की घात 5 पूरे की घात 1 बटा 3 या 8 की घात 1 बटा 3 पूरे की घात 5 या 2 की घात 3 गोने 1 बटे 3 पूरे की घात 5 या 2 की घात 5 या 32 अर्थात यदि X एक धनात्मक परिमे संख्या है तो किसी भी धनात्मक परिमे घातांग P बटे Q के लिए X की घात P पूरे की घात 1 बटा Q बराबर X की घात 1 बटा Q पूरे की घात P